हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो आपका कल से यानी कि 8 मार्च से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। 9 मार्च को है, फिर फिर आपका जो है 10 को है, फिर 11 को है, इस तरीके से 13 मार्च तक आपके एग्ज़ाम चलने वाले हैं। तो दोस्तों आपको जो है आपके एग्ज़ाम का जो पेपर है वो किस तरीके से अटैम्प्ट करना है कि आपका जो है मैक्सिमम स्कोर देखने को मिले आपको, तो उस उसकी स्ट्रेटजी हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे द्वारा आपको एनवीएस की ऑथेंटिक और सही जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी का कल से पेपर स्टार्ट है, तो सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। बिल्कुल मतलब फोड़ के आइएगा पेपर, बिल्कुल मतलब सिलेक्शन लेके ही आना, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों देखिए कि आपको जो है पेपर किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, तो देखिए पेपर की अगर बात करें तो चलिए इस समय बात करते हैं। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए आपको क्या करना है, जैसे कल आपका एग्ज़ाम है 8 मार्च को, तो आपको क्या करना है, ये मैंने एक वीडियो डाला था, आपको एनवीएस की प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा, ऊपर ही मिल जाएगा। तो इस पर मैंने आपको एक गूगल फॉर्म भरवाया था, तो ये फॉर्म जाकर आपको भर देना है। वहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको गूगल फॉर्म करके लिंक मिल जाएगा, तो उसको भर दीजिएगा। उसमें जो भी डिटेल मांगी गई जैसे कि एग्जाम नेम, डेट, शिफ्ट वगैरह, वो भर दीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो को और देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल दी है कि आपसे हम रिव्यू कैसे लेंगे और ऐप को एनालिसिस कैसे करके देंगे, ठीक है। तो इसको देख लीजिएगा जरूर वीडियो को, तो ये आपको एनवीएस की प्लेलिस्ट पर मिल जाएगी, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों, अभी हम आ रहे हैं कि how to attempt paper, किस तरीके से पेपर अटैम्प्ट करना है आपको। और इसके अलावा दोस्तों देखिए ये जो है ना लास्ट 6 मंथ का करंट अफेयर आपकी डिमांड पर मैंने स्टार्ट किया था, जो कि दिसंबर का वीडियो मैंने डाल चुका था, ठीक है। दिसंबर का मात्र 20 मिनट का वीडियो है, देख लेना अगर देखना है तो। और इसकी पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी है, ठीक है, तो ये देख लीजिएगा। और दोस्तों इसके बाद मैंने बोला था कि आपसे कि दोस्तों अभी आपके पास टाइम कम बचा है, तो मैंने क्या करा, मैंने वीडियो की जगह आपको जो डायरेक्ट इनकी पीडीएफ बना कर दे दूंगा, जो कि लास्ट 6 मंथ की है, जनवरी, फरवरी, दिसंबर, अक्टूबर, नवंबर और सितंबर, ठीक है। तो इसकी जो पीडीएफ है वो मैंने आपको बताई थी कहाँ मिलेगी, तो वो मैंने आपको बताई थी टेलीग्राम के चैनल। अगर आप अभी भी ज्वाइन नहीं है तो The Exam helper के नाम से आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे तो ज्वाइन हो जाएंगे, या आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब कर लिए, और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना अच्छी लगे तो। और ये हमारा इंस्टा आईडी है, अगर कोई भी पर्सनल डाउट आपके मन में अभी भी है तो हमें अभी जस्ट मैसेज किए, मैं तुरंत आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो इतना था दोस्तों इस वीडियो में, ठीक है, कि आपको करंट अफेयर में बता दिया किस किस तरीके से करना है। चलिए अब हम अपने मेन टॉपिक पर आते हैं, जो है हमारा कि how to attempt NVS paper, किस तरीके से पेपर, किस सेक्शन को पहले अटेम्प्ट करें और किस सेक्शन को कितना टाइम दें, इस जिससे हमारा जो मार्क्स है वो 100 प्लस हो जाए। तो देखिए चलिए हम देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो देखिए, सबसे पहले मैं बोलूँगा कि जब आप पेपर देने जा रहे हैं कल, ठीक है, पेपर देने आप जा, जाएंगे ना तो बिल्कुल टेंशन मत लेके जाइएगा। पेपर बिल्कुल आपका जो है सिंपल आने वाला है, ठीक है। पेपर कैसा आने वाला है, सिंपल आने वाला है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। बिल्कुल मतलब एकदम से शांत मूड करके जाइएगा, पेपर बिल्कुल सिंपल आएगा, ठीक है दोस्तों। तो उसकी टेंशन नहीं लेना, आप आराम से जाइए और पेपर को फोड़ के आएंगे आप, ठीक है। सबसे पहले तो ये सोचिए। फिर जब आप सुबह जाएंगे और जब आपका एग्ज़ाम जो है आप कंप्यूटर में लॉगिन कर देंगे तो आपका जब एग्ज़ाम स्टार्ट होगा तो उसमें देखिए क्या क्या चीज़ें आपके साथ होने वाली हैं। तो सबसे पहले आपको जो लॉगिन आईडी पासवर्ड है वो डालना होगा। उसके बाद आपके पास देखिए टाइम तो लगभग किसी में दो घंटे हैं, किसी में ढाई घंटे हैं, तो टाइम तो सफिशेंट है दोस्तों, टाइम आपको कम नहीं पड़ेगा, ठीक है। बट उस टाइम को कैसे यूटिलाइज़ करना है वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो देखिए आप जब एग्ज़ाम आपका स्टार्ट होगा तो आपको देखिए कुछ इस तरीके से टैब मिलेंगे ऊपर की साइड। ऊपर की साइड अगर चार सेक्शन है तो चार टैब होंगे, पाँच है तो पाँच। एक में लिखा हुआ जीके, दूसरे में लिखा हुआ कंप्यूटर, तीसरे में मैथ है तो मैथ लिखा हुआ, चौथे में रीजनिंग है तो रीजनिंग, और हिंदी है हिंदी लिखा हुआ और इंग्लिश लिखा हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से आपके टैब खुल के आएंगे वहाँ पे। तो अब आपको क्या करना है, इसमें से किस सेक्शन को पहले चूज़ करें। खुल के तो आएगा कोई एक इनमें से रैंडम आ जाएगा वहाँ पर, क्या पता कंप्यूटर पहले आ जाए, बट आपको किसको अटैम्प्ट करना है तो मैं वो बताता हूँ। तो आपको वो सेक्शन अटैम्प्ट करना है जिसमें आप स्ट्रॉन्ग हैं। कौन सा अटैम्प्ट करेंगे, जिसमें आप स्ट्रॉन्ग हैं। तो दोस्तों होगा क्या इससे, देखिए आप आप डायरेक्ट भी अटैम्प्ट कर सकते हैं, बट स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट जैसे मान के चलिए किसी का हिंदी होगा, है ना, किसी का कंप्यूटर होगा, किसी का मैथ रीजनिंग होगा, ठीक है। जीके तो सबका वैसे नॉर्मल रहता है तो स्ट्रॉन्ग नहीं होता, फिर भी अगर आपको अटैम्प्ट करना है तो कर सकते हैं। बट मैं फिर भी सजेस्ट करूँगा कि जो भी आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, जो मेन सब्जेक्ट है आपका, कि मतलब आपको उसमें पूरा विश्वास है कि मैं इसमें मतलब पूरे में से पूरे लेके आऊँगा या एक दो नंबर कम लेके आऊँगा, ठीक है, तो उसको सबसे पहले अटैम्प्ट करें। इससे हुआ क्या दोस्तों, शुरुआत में ही आपको क्या है, कॉन्फिडेंस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, शुरुआत में ही आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आपको लगेगा नहीं यार पेपर तो बिल्कुल आसान आया है, अब तो मैं फोड़ दूंगा इसको, ठीक है। और अगर वहीं आपने मान के चलिए कठिन टॉपिक चूज़ कर लिया, कठिन टॉपिक मान के चलिए आपने मैथ थोड़ा कम पढ़ के गए हैं, ठीक है, और मैथ आपने चूज़ कर लिया और वहाँ सवालों को देखकर आप मतलब घबरा गए, अरे यार सवाल तो बन ही रहे, बीस सवाल में से आपके बने मात्र बारह सवाल, तो आप जो है टेंशन हो जाएगी। फिर आपका जो मान के चलिए कंप्यूटर आपको पूरा आता हुआ तो आता हुआ आप गलत कर जाएंगे, ठीक है। तो आपको मैंने पहले बताया सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले जो आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसको पकड़ना है, कोई जो भी स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है उसको चूज़ कर लेना है। दूसरा आपको क्या करना है, फिर उसके बाद सेकंड स्ट्रॉन्ग को सेलेक्ट करना है, ठीक है, सेकंड स्ट्रॉन्ग जो सब्जेक्ट है उसको सेलेक्ट करना है। इसी तरीके से फिर फिर उसके बाद तो आप मतलब एक बार रिदम बन जाएगी, फिर उसके बाद कोई भी कर सकते हैं, ठीक है। और मैं यही सजेस्ट करूँगा कि जो आपका मैथ्स एंड रीजनिंग है इसको लास्ट में करें, ठीक है, लास्ट में, क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग है, थोड़ा टाइम लेगा। बाकी के सब्जेक्ट आपके जल्दी जल्दी हो जाएंगे और टाइम नहीं लेंगे। अगर शुरुआत में ही आपने टाइम गंवा दिया यहाँ पे तो आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। और मैं बात करूँ दोस्तों कि देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो पेपर आपका अटैम्प्ट होगा, मान के चलिए जीके कर लिया आपने, कंप्यूटर कर लिया, यहाँ से मैथ कर लिया, यहाँ से रीजनिंग कर लिया, हिंदी इंग्लिश कर लिया, ये आपने कर लिए। इस तो आपको देखिए यहाँ पर जो जीके है इसमें तीस क्वेश्चन आएंगे, तो आपको तीस की तीस नहीं करने। अगर आपको बीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो बीस ही पे टिक करना है, दस नहीं आ रहे उन्हें छोड़ देना है, उन पर टिक नहीं करना है। यानी कि आपको निगेटिव मार्किंग से दूर रहना है। निगेटिव जो मार्किंग है आपकी, निगेटिव मार्किंग नहीं करना है, ठीक है। निगेटिव जो मार्किंग है वो नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, स्टार्टिंग में नहीं करना है, मैं बताऊंगा कैसे करना है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में आपको बिल्कुल निगेटिव मार्किंग नहीं करती है, केवल वही क्वेश्चन करना है जो कि आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आते हैं, केवल हंड्रेड परसेंट आते हैं वही आपको सबसे पहले जो है करना है। इससे हुआ क्या दोस्तों, मान के चलिए आपने एक बार में पूरा पेपर ख़त्म कर लिया और आपने फिर देखा कि आपने कितने, मतलब आपने सही सही किया, आपको मालूम है कि सही सही किया आपने, और आपने देखा यार नब्बे सही हो गए, चलो अच्छी बात है, नब्बे हो गए अच्छी बात है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, फिर आप सोचेंगे यार चालीस क्वेश्चन अभी भी है, तो यहाँ पर आप तुक्का लगाएंगे फिर, और तुक्का भी कैसे लगाएंगे, या तो बी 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 लगाएंगे, या सी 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 लगाएंगे, या डी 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 लगाएंगे। अगर बिल्कुल भी नहीं आता है तब ऐसे करना है, ठीक है। और अगर ऐसे नहीं लगाएंगे, आपने लगा दिया ए बी सी डी ऐसे लगाया तो आपका बिल्कुल नंबर नहीं आएंगे। इस तरीके से लगाएंगे तो चालीस में से आपके संभावना है कि पाँच से छः नंबर सही हो जाए या दस बीस सही हो जाए, ठीक है। तो इतनी संभावना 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 आपकी होगी, ठीक है। और वहीं पता चले आपकी अगर एक सौ दस आपने मान के चलिए शुरू से एंड तक किया और कोई भी निगेटिव मार्किंग आपने नहीं की और एक सौ दस क्वेश्चन तक आप अटेम्प्ट कर चुके हैं बिल्कुल सही सही, तो बिल्कुल भी आप उसके बाद तुक्के ना लगाएं, ठीक है, बिल्कुल भी तुक्के नहीं लगाना, ठीक है। तो ये हो गई हमारी चीज़ें। चलिए अगर मैं बात करूं दोस्तों, मैं आपको ये चीज़ प्रैक्टिकल करके दिखा देता कि किस तरीके से करना है। को सुबह ही मैंने आपको बताया था कि मेरा कंप्यूटर जो है वो ख़राब हो गया है, तो मैं आपको ये प्रैक्टिकल करके तो नहीं दिखा पाऊंगा कि किस किस तरीके से एग्जाम में अटैम्प्ट करना है, नहीं तो मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता, ठीक है। और दोस्तों रही बात, अब आते हैं मैथ रीजनिंग में। मैथ रीजनिंग में देखिए आपको फंसना नहीं है। मैथ रीजनिंग में क्या होता है, कई बार वो रीजनिंग वाले जो सीरीज वाले सवाल होते हैं या कोडिंग डिकोडिंग वाले होते हैं, यहाँ फंसाने की कोशिश करेगा आपको और ऐसी सीरीज देगा जो आपसे बनेगी नहीं, और आप मान के चलिए चार से पाँच मिनट इसमें ख़राब कर दोगे। तो आपको मैंने बताया एक किसी एक सवाल पर रुकना नहीं है और मैथ रीजनिंग को सबसे लास्ट में पिक करना और सवाल पर रुकना नहीं है। मान के हाथ हार्डली एक मिनट आपको देना है किसी भी सवाल को, ठीक है, चाहे वो मैथ्स का हो किसी भी सेक्शन का हो। एक मिनट के बाद नहीं आ रहा छोड़ दीजिए, बिल्कुल लास्ट में देखेंगे जब आपके पास समय होगा तो, ठीक है। तो इस तरीके से करना है आपको मैथ और रीजनिंग में। और सबसे पहले इस तरीके से आपका पूरा एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा और आप आप जो है सबसे पहले एक बार एग्जाम देंगे, बिल्कुल सही सही देंगे, दूसरी बार में आप जो भी तुक्का वगैरह लगाएंगे वो करेंगे। तो इस तरीके से आप दो से तीन बार अपना एग्जाम को देख लेंगे तो और कम समय में आपको एग्जाम हो जाएगा और आपको कॉन्फिडेंस के साथ आप करके आएंगे। और तीसरी चीज़, इसके बाद जो आपको एक चीज़ करनी है वो करनी है कि जब आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाए, अगर आपके पास दस से पंद्रह मिनट बचते हैं तो अगर आपको देखिए एक तो डॉक् आपका एडमिट कार्ड साथ में वापस देते हैं शायद वो लोग, ठीक है, तो वो होता है। एक आपका जो है कोई भी पेपर वगैरह बचे या हाथ पे लिख सकते हैं तो हाथ पे लिख लीजिएगा। आपको जीके के क्वेश्चन लिख के लाने हैं और कंप्यूटर के क्वेश्चन लिख के लाने हैं, ठीक है, क्योंकि आपको हमें रिव्यू देना होगा कल आठ तारीख से। कल आठ तारीख की तो आपको देना ही देना है, नौ तारीख का आपको मैं बता दूंगा जेएसए का फर्स्ट शिफ्ट का, ठीक है, सेकंड शिफ्ट का भी मैं बता दूंगा, एमटीएस का मैं बता दूंगा, एएसओ का मैं बता दूंगा, बाकी के रिव्यू मैं आपसे लूँगा। तो आपको मैंने बता दी क्या करना है कि अगर आपके पास समय बचता है दस से पंद्रह मिनट तो आपको क्वेश्चन याद कर लेने हैं, ठीक है, किस किस सेक्शन में कौन कौन से क्वेश्चन आए। मैथ्स में आपको क्वेश्चन याद नहीं करने, अगर हो जाए तो अच्छी बात है, आपको केवल चैप्टर याद करने, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए, ठीक है, ये देख लेना। बाकी मैथ रीजनिंग में ये देख लेना, कंप्यूटर में क्वेश्चन याद करने की कोशिश करना, हो जाए चार या पाँच जितने भी हो जाए, दस हो जाए, ठीक है। जीके में क्वेश्चन याद करने की, हिंदी में देख लेना कि किस किस सेक्शन से आए, क्वेश्चन याद हो जाए तो क्वेश्चन देख लेना। बाकी इंग्लिश में हो जाए तो ठीक है, नहीं हो जाए तो कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है दोस्तों। तो यही चीज़ें थी दोस्तों इस वीडियो में, और मैंने बता दिया आपको कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर करंट अफेयर की सारी पीडीएफ आपको रात बारह बजे तक अपलोड कर दी जाएंगी, ठीक है, सारी मिल जाएंगी। और इंस्टा पर पूछ लीजिएगा कोई पर्सनल डाउट हो तो। इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो कमेंट मैंने बताया था ना, उसमें जाके आपको डिटेल देनी है तो डिटेल ज़रूर दे दीजिएगा, जिससे हम कल आपसे कांटेक्ट कर सकें और आपसे रिव्यू ले सकें। तो चलिए दोस्तों इतना ही रखते हैं इस वीडियो में लास्ट मिनट टिप में। बाकी कल सुबह जाइएगा और बिल्कुल फोड़ के आइएगा, तो उसके लिए मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, बिल्कुल मतलब फोड़ के आना पेपर, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।